Impulsively का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Impulsively का अर्थ होता है आवेग में, लालसा से, उद्वेग में, बिना विचारे, जल्दबाजी में या आवेग पूर्वक, यानी कि आवेग से या आवेग में कोई चीज़ की जाती है, लालसा के साथ की जाती है, उद्वेग में या बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कुछ किया जाता है तो उसको हम Impulsively कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह अक्सर आवेगपूर्ण कार्य करता है और बाद में पछताता है, तो आप कहेंगे he often acts impulsively and later regrets it. He always acts impulsively and later regrets it. या अगर आप ये कहना चाहें कि अजनबी उसे देखकर मुस्कुराया और आवेग में बोला, तो आप कहेंगे the stranger smiled at her and spoke impulsively. The stranger smiled at her and spoke impulsively. या अगर आप ये कहना चाहें कि आवेग में वह बाहर पहुंचा और उसका हाथ थाम लिया, तो आप कहेंगे impulsively he reached out and took her hand. Impulsively he reached out and took her hand. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।